नमस्कार दोस्तों, मैं ANURAG OJHA। कैसे हैं आप लोग? ठीक होंगे। नीतीश चाचा ने शपथ तो ले ली साहब, भारतीय जनता पार्टी के सदस्य तो बन गए साहब, कठपुतली बनकर काम करेंगे वो तो ठीक है साहब। दिग्विजय सिंह का एक ट्वीट है जो हम आपको दिखा रहे हैं। उन्होंने लिखा है कि हमें नीतीश कुमार की जाने की उम्मीद नहीं थी। उन्होंने कहा था कि वे मरते दम तक भाजपा में नहीं जाएंगे। अब आप बताइए कि नीतीश कुमार ने जो कहा था साहब कि मर जाना कबूल है, बीजेपी में जाना कबूल नहीं, साहब मतलब स्वाभिमान से समझौता करने वाला अगर कोई चच्चा है तो कुर्सी कुमार हैं, यानी नीतीश कुमार जी हैं। मैं नीतीश कुमार का व्यक्तिगत तौर पर देखा जाए तो बहुत सम्मान करता हूं। प्रशांत किशोर ने भी एक ट्वीट किया है कि राजनीतिक तौर पर नीतीश कुमार एक मरे हुए सांप हैं, उनको जो भी अपने गले में डालकर डालेगा वो बैठ जाएगा। आप देखिए प्रशांत किशोर का ट्वीट है। अब बताइए कि नीतीश कुमार जी की इतनी मिमिक्री हो रही है, लोग उनको पता नहीं क्या क्या कह रहा है, लेकिन आप सोचिएगा जरूर कि आखिर ईडी और सीबीआई से नीतीश कुमार जी डर क्यों गए। मैं और आपको पता होगा कि लालू प्रसाद जी की बेटी ने ट्वीट किया था कि नीति, ईडी और सीबीआई से अगर भाजपा में लोग नहीं जाता है तो ग्रीटिंग दी जाती है। मतलब आप समझिए ग्रीटिंग दी जाती है मतलब लिफाफा। अब लिफाफे में क्या होता है भगवान ही जाने। नीतीश कुमार के जाने से इंडिया अलायंस को फायदा होगा, सीएम केजरीवाल ने कहा है। केजरीवाल साहब ने कहा कि नीतीश कुमार जी चले गए हैं तो इससे इंडिया अलायंस को फायदा होगा। अब देखना होगा कि क्या फायदा होता है। नीतीश कुमार अपने जो अपने जुबान पे न टिके वो नेता क्या ही देश को मजबूत करेगा। जो अपने जुबान पे नहीं टिकता है साहब, वो नेता नेता नहीं होता है। उसे अगर एक भाषा में कहा जाए तो दू मुहा सांस, समझ रहे हैं ना, तेरे मुंह पे तेरी और मेरे मुंह पे मेरी करने वाला नेता को तो हम भैया पसंद ही नहीं करते हैं। नीतीश कुमार जी को हम फॉलो किया करते थे, अनफॉलो कर दिए हैं भाई ट्विटर पे। अगर आपने अभी तक हमारे ट्विटर को फॉलो नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फॉलो भी कीजिए। हम बात अपने उसी मुद्दे पर ही रखते हैं, महंगाई, बेरोजगारी, शिक्षा। शिक्षा और रोजगार दोनों बहुत जरूरी है। मेन उद्देश्य हमारा है कि रोजगार दिया जाए। रोजगार बिहार में सरकार बहुत दे रही थी। अगर मैं एक हिसाब से कहूं तो तेजस्वी बाबू रोजगार के मामले पे नंबर वन है। अगर रोजगार सरकार देती है तो शिक्षा बेहतर हो जाएगी, शिक्षा बेहतर हो जाएगी, रोजगार से महंगाई कम हो जाएगी, रोजगार से बेरोजगारी तो साहब कम होगी ही होगी, शिक्षा सही हो जाएगी, महंगाई कम हो जाएगी, भूखमरी कम हो जाएगी। मतलब जितने भी साधन हैं सबका मूलभूत आवश्यकता एक ही है, रोजगार।
कंधे पे हमारे थोड़ा भार दीजिए, बेरोजगार बानी साहब रोजगार दीजिए। प्रशांत किशोर ने तो कहा था कि नीतीश कुमार धूर्त आदमी है। अब आप समझिएगा, धूर्त आदमी है नीतीश कुमार। वही है ना कि पलटू चाचा पलट गए, पलटू राम, इनको अब तो दुनिया पलटू राम कहने लगी है। क्या वाकई में नीतीश चाचा की कोई मजबूरी रही होगी? क्या वो मुख्यमंत्री बनने के लिए बार बार ये जो हथकंडा अपमान अपना रहे हैं, क्या वो ठीक है? हमारे मित्र ने भेजा था कि मुख्यमंत्री का सपना लिए सबके सब बिलट गए, मुख्यमंत्री बनने के लिए चाचा फिर से पलट गए। अरे देखो देखो नीतीश चाचा फिर से पलट गए, चाहे मिट्टी में मिल जाएं, किसके लिए बोला था तो किस लिए जाकर दोबारा से सट गए। मुख्यमंत्री का सपना लिए सबके सब बिलट गए, मुख्यमंत्री बनने के लिए चाचा फिर से पलट गए। कुर्सी का रिकॉर्ड इनका कोई नहीं तोड़ेगा, किसका कितना होना था ये खुद ही सलट गए। मुख्यमंत्री का सपना लिए सबके सब बिलट गए, मुख्यमंत्री का सपना लिए सबके सब बिलट गए, मुख्यमंत्री बनने के लिए चाचा फिर से पलट गए। अरे देखो देखो नीतीश चाचा फिर से पलट गए। नीतीश चाचा पलटने में साहब नंबर वन होते जा रहे हैं। कभी यूं पलटे तो कभी यूं पलटे, कभी यूं पलटे तो कभी यूं पलटे, मतलब बिन पेंदी का लोटा, बिन पेंदी का लोटा समझ रहे हैं ना साहब, वो किधर भी यो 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 करके पलट जाता है। ठीक उसी प्रकार नीतीश कुमार जी हैं। मैं नीतीश कुमार का फिर कहता हूं कि मैं नीतीश कुमार जी का व्यक्तिगत तौर पे बहुत सम्मान करता हूं, और जब वो भारतीय जनता पार्टी से अलग हुए थे ना, तो मुझे लगा था कि वो कुछ करेंगे। और राम भद्राचार्य का एक ट्वीट आया, उन्होंने कहा कि रावण से तुलना विपक्षियों की की है उन्होंने। अब आप सोचिए कि साधु संत भी जब भारतीय जनता पार्टी वालों की बात करने लगे हैं, तब साधु संत साधु संत नहीं रह जाता है, वो राजनीतिक व्यक्ति बन जाता है। राम भद्राचार्य ने कहा कि रावण को छोड़कर विभीषण भी राम की शरण में गए थे। अब आप बताइए कि क्या भारतीय जनता पार्टी राम है, क्या विपक्ष रावण है? ये आप लोग कल्पना जरूर कीजिए। क्या राम भद्राचार्य का ये भड़काऊ बयान ठीक है? अगर साधु संत का चोला उतार कर आपको राजनीति में आना है तो खुले मैदान में आइए, विपक्ष आपका सामना करेगा महाराज। लेकिन आप ऐसी बयानबाजी करके जनता को क्या बताना चाहते हैं कि आप साधु संत नहीं भारतीय जनता पार्टी की कठपुतली हैं? मैं राम भद्राचार्य पे कोई विशेष कमेंट नहीं करना चाहता हूं, क्योंकि जाकी रही भावना जैसे प्रभु मूर्त देखी तिन तैसे उनकी वही भावना होगी। भाई नीतीश कुमार ने जो ट्वीट किया था, आपको मैं ट्वीट दिखाता हूं, आप इस ट्वीट को जरूर देखिएगा। उन्होंने लिखा था कि मैं माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा दी गई बधाई एवं शुभकामनाओं के ओर से और समस्त बिहार वासियों की ओर से धन्यवाद प्रकट करता हूं तथा सहयोग के हृदय धन्यवाद देता हूं। बिहार में एनडीए गठबंधन की नई सरकार का गठन हो चुका है, जनता मालिक है, उनकी सेवा करना हमारा मूल उद्देश्य है। केंद्र और राज्य में एनडीए गठबंधन की सरकार होने से विकास कार्यों में गति मिलेगी और राज्यवासियों को बेहतरी होगी। अब आप बताइए साहब कि डबल इंजन की सरकार मतलब दो लोगों का व्यापार, दो खरीदेगा दो बेचेगा।
और साहब डबल इंजन की सरकार, डबल इंजन ट्रेन में मेरे एक मित्र हैं रेलवे में, उनसे मेरी बात हुई थी। हमने उनसे पूछा कि साहब आप ये बताइए कि रेल में डबल इंजन की आवश्यकता कब होती है, तो उन्होंने स्पष्ट कर दिया कि रेल में डबल इंजन की आवश्यकता तब होती है जब रेल का इंजन खराब हो। मतलब आप समझिएगा जरूर कि डबल इंजन की आवश्यकता इसलिए इस देश में पड़ रही है क्योंकि इंजन साहब का बड़का इंजन खराब है, इसलिए छोटका इंजन जोड़ा जा रहा है। इस पूरी वीडियो पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। अब ANURAG OJHA को दीजिए इजाजत। शुक्रिया, धन्यवाद।